आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ यह statement बिल्कुल करेक्ट है ओजोन का यूस काफी ज्यादा जर्मिशाइड इन डिसेंफेक्टि अमेडिकल परपस के फॉर्म में भी यूस किया जाता है यह statement क्या है बिल्कुल करेक्ट है बच्छो ठीक है यह statement बिल्कुल करेक्ट है जब आप पोटैसियम पर मेगनेट के साथ इसका रेक्शन करवाते है तो यहाँ पे और जोन किसके तरह भी आयप करता है ऑक्सी डाइजिग एजेंट के तरह भी आयप करता है बच्छो ऑक्सी डाइजिग एजेंट ठीक एन लाश्ट वन इस वाट यह भी statement तब क्या है correct है इट इस उस्ट इन ऑक्सी oxy acetylene and oxy hydrogen flames अब देखे बच्चो जब welding welding की जाती है जब welding का process किया जाता है तो उस समय oxy acetylene के साथ acetylene के साथ oxygen gas involved रहता है इसलिए ozone gas involved नहीं रहता है ozone involved नहीं रहता है acetylene के साथ oxygen involved रहता है तो यहाँ पर कहा हुआ है कि it is used in oxy acetylene no oxy acetylene process में oxygen involved रहता है ozone involved नहीं रहता है तो बिल्कुल ये statement क्या है wrong है और हमें wrong ही statement को ही तो correct मतब चूस करना था बच्चों तो fourth option को ही में चूस करना पड़ेगा Classics to 12 से लेके Meet IIT जेही means और advance के लेवल तक 10 million से जादा students कभर होसा आज ही राउनलोड करें doubtnet आप या whatsapp कीजिए अपने doubts 84444 उपर